इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Sysotor 25 Tablet is used in the treatment of schizophrenia, यानि की, a mental disorder that can result in hallucinations or delusions and also adversely affects a person's ability to think and behave. Sysotor 25 Tablet may be taken with or without food. हाला कि, इसे हर दिन एक तैस समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है. इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधी में ही ले और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं, तो उसे जल्द ही ले ले. बहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोई पूरा खत्म करें. ये आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किये बिना इस दवा को अचानक बंद न किया जाए क्योंकि इस से आपके लक्षनों की अवस्था और भी खराब हो सकती है. इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफेक्ट में शामिल हैं, ज्यादा पसीना निकलना, द्रिश्यात मगबाधा और ब्लड प्रेश घर जाना. अगर ये साइड इफेक्स ठीक नहीं होते हैं या बिगर जाते हैं तो कृप्या अपने डॉक्टर से परामर्ष लें. इस दवा को लेने से पहले, अगर आप High Body Temperature और मासपेशी की अकड़न यानि की Neuroleptic Malignant Syndrome से पीडित हैं, आपको असामान्य जीब या Face Movement यानि की Diskinasia, हिरदे रोग, Diabetes, Parkinson रोग, Dementia, Fit यानि की मिर्गी निगलने में कठिनाई, यानि की Disphagia या Liver से संबंधित कोई समस्या रह आएं, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, पाद,